नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूं आपके सामने एडवांस क्लासिकल मैकेनिक्स से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 53 और आज के इस लेक्चर की शुरुआत होती है एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से। क्या बोल रहा है question? Determine the differential scattering cross section and total scattering cross section for the scattering of a particle by a rigid elastic sphere. तो हमारे पास क्या है यहाँ पर, एक टाइप की scattering है जहां पर एक पार्टिकल एक रिजिड इलास्टिक स्फीयर से टकरा रहा है और फिर स्कैटर्ड हो जा रहा है। तो इस टाइप की scattering के लिए डिफरेंशियल scattering क्रॉस सेक्शन क्या होगा और टोटल scattering क्रॉस सेक्शन क्या होगा, ये हमें निकालना है। अब जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, इससे पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि भाई scattering क्या होती है। एक्चुअल में scattering से रिलेटेड कम से कम तीन लेक्चर हम पढ़ के यहाँ पहुंचे हैं, तो scattering के बारे में बहुत कुछ हम पहले से जानते हैं कि scattering क्या होती है, scattering का डिफरेंशियल scattering क्रॉस सेक्शन क्या होता है या फिर टोटल scattering क्रॉस सेक्शन क्या होता है, इनके फॉर्मूले हमने पढ़े हैं। नाउ अब इस टाइप की scattering के लिए उन फॉर्मूलों का यूज करके जो डिफरेंशियल scattering क्रॉस सेक्शन और टोटल scattering क्रॉस सेक्शन क्या होगा ये हमें फाइंड करना है। नाउ एक बार मैं दोनों का फॉर्मूला यहाँ पर लिख लेता हूँ, फिर उन फॉर्मूले से पता चलेगा कि मुझे किन किन चीजों की रिक्वायरमेंट है इस क्वेश्चन को करने के लिए। तो since we know from our previous lecture differential scattering cross section sigma phi is equal to कितना होता है, माइनस का P अपॉन साइन फाई, और यहाँ क्या आता है ब्रैकेट में D P divided by D phi आता है। अब यहां पर जो P है वो क्या है, इसे हम बोलते हैं impact parameter. Here P is impact parameter and this phi is known as angle of scattering. जो फाई है वो क्या है, एंगल ऑफ scattering है। अब बात करते हैं किसकी, total scattering cross section sigma will be equal to क्या हो जाएगा, integration d sigma over d omega और इनटू डी ओमेगा। ये जो टर्म है यहाँ पर ये क्या है, यही चीज है, यानी डिफरेंशियल scattering क्रॉस सेक्शन है। और इसको क्या लिख सकता हूं मैं, इंटीग्रेशन कितना आ जाएगा ये सिग्मा फाई इंटू कितना आ जाएगा डी ओमेगा आ जाएगा। So this is our total scattering cross section. यानी अगर मुझे डिफरेंशियल scattering क्रॉस सेक्शन और टोटल scattering क्रॉस सेक्शन निकालना है तो पहले क्या निकालना पड़ेगा, इंपैक्ट पैरामीटर, फिर क्या निकालना पड़ेगा ये एंगल ऑफ scattering. सारी वैल्यू यहां पुट कर दूंगा इस टाइप की scattering के लिए और आंसर निकल आ जाएगा। ओके, क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं। क्वेश्चन में क्या दे रखा है, एक रिजिड इलास्टिक स्फीयर दे रखा है। क्या दे रखा है, एक रिजिड इलास्टिक स्फीयर। रिजिड का मतलब क्या होता है, एक ऐसा स्फीयर जिसका शेप और साइज क्या है, फिक्स है। ऐसे ही बोल सकते हैं वो जो स्फीयर जिस सब्सटेंस का बना है उस सब्सटेंस के मॉलिक्यूल के बीच का जो सेपरेशन है वो फिक्स हो गया है। तो इस टाइप के स्फीयर को हम क्या बोल देंगे, रिजिड। लेकिन यह कहानी यहाँ पर खत्म नहीं होती, यहाँ पर एक और वर्ड लिखा है इलास्टिक। इलास्टिक कहने का मतलब हुआ, इलास्टिक से यहाँ पर मतलब हुआ कि जब भी यहाँ पर scattering होगी तो जो पार्टिकल इंसिडेंट हो रहा होगा या फिर जो बोलते हैं जो प्रोजेक्टाइल पार्टिकल होगा वो अपनी काइनेटिक एनर्जी को कंजर्व रखेगा, यानी टकराने से पहले और टकराने के बाद जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो चेंज नहीं होगी, यानी काइनेटिक एनर्जी कंजर्व और लीनियर मोमेंटम भी क्या रहेगा, कंजर्व रहेगा। Then this type of sphere is called elastic sphere. Okay, अब ये चीज समझ में आ गया, इलास्टिक, रिजिड Elastic Sphere क्या है। अब बना के चलते हैं। तो अज्यूम कर लिया कि मेरे पास यहाँ पर क्या है, इस तरह से एक स्फीयर है और जिसका नेचर कैसा है, रिजिड है, इलास्टिक है, ठीक है। माना इसका ये सेंटर है, ओ बोल दिया इसके सेंटर को, एंड अज्यूमिंग दैट इसकी रेडियस कितनी है, आर है। मैंने यहाँ पर अज्यूम किया कि ये एक एक्सेस है जो इसके सेंटर से होकर इस तरह से क्या हो रही है, पास हो रही है, और मैं ऐसा अज्यूम कर सकता हूं कि जो सेंटर ओ है ये सेंटर ऑफ फोर्स की तरह ट्रीट हो रहा है, ठीक। अब मैं अज्यूम करूंगा कि यहां से एक पार्टिकल आ रहा है जिसका मास m है और जिसकी वेलोसिटी कितनी है, इनिशियल v है, और वो इस तरह से क्या हुआ, यहाँ पर इंसिडेंट हुआ। अब ये जो डिस्टेंस है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, इसी को मैं क्या बोलता हूँ, इंपैक्ट पैरामीटर पी बोलता हूँ। हमने पढ़ा था ना इंपैक्ट पैरामीटर क्या होता है, इन दोनों के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस को ही हम क्या बोलते हैं, इंपैक्ट पैरामीटर बोलते हैं। अब जब पार्टिकल यहाँ पर इस तरह से इंसिडेंट होगा तो टकराने के बाद कहाँ जाएगा, तो आंसर है, हम क्लासिकल मैकेनिक्स पढ़ रहे हैं तो ये लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन को क्या करेगा, फॉलो करेगा। और लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है कि angle of incident will be equal to angle of reflection, और एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कहां से मेजर होते हैं, नॉर्मल से, या बोलते हैं परपेंडिकुलर से। अगर मैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंट पर परपेंडिकुलर खींचूंगा तो कैसे खींचूंगा, यहां से क्या करो, इस तरह से ये लाइन ड्रॉ कर दो जो कहां से पास हो रही है, इसके सेंटर से पास हो रही है, और यही क्या हो जाएगा हमारा नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है। So this is our normal and this angle will be I. ये एंगल क्या होगा मेरे पास, आई होगा, और ये पार्टिकल क्या हो जाएगा, इस तरह से ये रिफ्लेक्ट हो जाएगा in this way, and this angle R और एंगल आई जो होगा वो किसके बराबर होगा, एंगल आर के बराबर होगा, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन। ओके, ये तो क्या हो गया, पी हो गया। अब बात किसी करनी है, फाई की। फाई क्या होता है, एंगल ऑफ scattering होता है। इंसिडेंट डायरेक्शन और जो या बोल सकते हैं direction before scattering and direction after scattering के बीच का जो एंगल होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ scattering बोलते हैं। अब इस पॉइंट पर अगर ये स्फीयर यहां पर नहीं होता, मेरा पार्टिकल ऐसे सीधे आगे निकल जाता, ऐसा होता नहीं होता, यानी उसकी इनिशियल डायरेक्शन क्या है, ये है, और आफ्टर scattering डायरेक्शन कैसी है, ऐसे है। यानी ये जो एंगल हुआ यहाँ से यहाँ तक, ये एंगल क्या है मेरे पास, फाई है, और इसी को मैं क्या बोलूंगा, एंगल ऑफ scattering बोलूंगा। So this angle phi is called angle of scattering, ठीक, इतनी बात समझ में आ गई ना। अब यहां पर मैं कुछ चीजें कर रहा हूं, मैं एक काम कर रहा हूं, ये जो मेरे पास ये लाइन है इसको ऐसे पीछे बढ़ा दूं कि कुछ फायदा होगा ऐसा करने से। एक काम तो ये किया मैंने, ऐसा काम करते ही मुझे कुछ चीज़ें मिली। जैसे देखो, अगर ये एंगल मेरे पास क्या है, आर है, और अगर मैं पी निकालना मेरे को ना, तो कुछ ना कुछ करके पी निकालना पड़ेगा। ये यहाँ पर नॉर्मल आ गया, और अल्फा भी निकालना है, कुछ ऐसा करो कि पी और अल्फा निकल के आ जाए, ठीक। ये नॉर्मल है, कैसा आएगा, ये कितना हुआ, this will be equal to R, ये कितना होगा, आर होगा, और ये कितना होगा मेरे पास, एंगल आई होगा। ये बात समझ में आ रही है आपको? देखो मैं इस पॉइंट को पी बोल दे रहा हूँ, इस पॉइंट को एम बोल दे रहा हूँ, इस पॉइंट को एन बोल दे रहा हूँ, इस पॉइंट को मैंने ओ बोल दिया, ठीक है। और ये जो पॉइंट है इसे मैंने क्या बोल दिया, पॉइंट ए बोल दिया। तो यहाँ पर ये जो एंगल है, एंगल एन ए ओ किस बराबर होगा, आर के बराबर होगा, ठीक है। और जो मेरे पास एंगल कौन सा वाला, ये वाला एंगल होगा वो आई के बराबर होगा। ये बात समझ में आ रही है आपको? सिंपल ज्योमेट्री है। और ये यहां से लेकर यहां तक ये एक स्ट्रेट लाइन है, और ये पूरा एंगल कितना होगा, 180 होगा। इसका मतलब angle phi plus angle I plus angle R equal to pi, ठीक है। और angle I equal to angle R, so it mean this phi plus कितना आ गया, two I is equal to phi. तो यहां से मेरे पास two I is equal to pi minus का फाई, तो यहां से मेरे पास आई इज इक्वल टू कितना आ गया, pi by two minus phi by two आ गया। ये एंगल आई निकल गया। अब एक चीज और देखो, अगर ये एंगल आई है तो ये भी कितना होगा भाई, आई होगा नहीं होगा? आंसर है हाँ जी होगा। अगर ये एंगल आई है ना तो ये भी कितना होगा, आई होगा। अब देखो यहां पर एक ट्रायंगल देखो, triangle O M O M A में देखो, ट्रायंगल ओ एम ए एक राइट एंगल ट्रायंगल है, है या नहीं है? आंसर हाँ जी है। अगर इस राइट एंगल ट्रायंगल में मैं साइन आई लगाऊं तो साइन आई इक्वल टू क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, लंब बट्टे, या फिर क्या लगाना पड़ेगा, कॉस्ट लगाना पड़ेगा ना, लंब बट्टे आधार चाहिए मेरे को, तो L A L K K, cos I लगाओ तो cos I is equal to, या फिर सॉरी परपेंडिकुलर अपॉन बेस कहाँ आता है, टेन में आता है, तो क्या लगाना पड़ेगा, टेन आई। तो टेन आई अपॉन परपेंडिकुलर कितना है, ए एम, और बेस कितना हो जाएगा, एम ओ आ जाएगा, base will be equal to M O, ठीक। तो यहाँ से अगर मैं क्या निकालूं, ए एम निकालूं, तो ए एम इक्वल टू कितना आ गया, M O into ten I आ जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आई ना। अब यहाँ पर गौर से देखना, this point P is very close to point M, so from here what we can write, we can write कि this M O is approx equal to P O. जो एम ओ होगा वो पी ओ के लगभग बराबर होगा, because both the point are very close to each other. अगला पॉइंट देखो, अगला पॉइंट ये हो जाएगा, if I is very very small, अगर आई मेरे पास क्या है, बहुत छोटा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, या फिर ऐसा करने की जरूरत है, ऐसा करने की जरूरत तो मेरे को नहीं लग रही है, इसको ऐसे रहने दो। तो यहाँ से मेरे पास ए एम, ए एम किसके बराबर होगा, पी के बराबर, तो पी इज इक्वल टू कितना आ गया, ये ए टेन आई आ गया, कितना आ गया, ए टेन आई, सही आ रहा है, लंब बट्टे आधार। देखो साइन से भी आ सकता है, ठीक है। अगर मैं साइन लगाऊंगा यहाँ पर, साइन आई लगाऊंगा, साइन आई इक्वल टू क्या होता है, लंब बट्टे कर्ण होता है, ठीक है। तो लंब कितना है मेरे पास, ए एम है, और कर्ण कितना आ जाएगा, ए ओ आ जाएगा, ए एम अपॉन ए ओ, ठीक है। अब तो कोई दिक्कत नहीं, अब ठीक हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर अप्रोक्सीमेशन लेना पड़ रहा है ना मेरे को, ये वाला हो ऐसे भी जाएगा, लेकिन इससे ज़्यादा ज़्यादा अच्छा आंसर आएगा। तो यहाँ से ए एम इक्वल टू कितना आ गया, ए ओ साइन आई आ जाएगा, ठीक है। और साइन आई की वैल्यू कितनी है, तो ये A M, A M equal to किसके बराबर है, पी के बराबर, this is equal to A O किसके बराबर है, ए के बराबर, और साइन आई का मतलब कितना हो गया, ये pi by two minus five by two आ गया, तो पी इक्वल टू कितना आ गया, ए, देखो pi by two minus five by two, यानी कितना आ जाएगा ये कॉस फाइव बाई टू आ जाएगा, कॉस फाइव बाई टू। ये क्या निकला मेरा, पी निकल के आ गया, अगर P निकल गया, अब क्या निकाल दो यहाँ से, dp upon d phi निकाल दो। तो dp upon d phi equal to minus का a sine phi by two into one by two. ये क्या निकला, dp over d phi निकल गया। अब वैल्यू पुट कर दो सीधे सीधे, तो यहाँ से मेरे पास sigma phi is equal to कितना आ गया, ये माइनस का p की जो कितना है ये है, p की जगह कितना है a cos phi by two और अपॉन नीचे कितना आ जाएगा साइन फाई और इनटू ये पूरा टर्म आ जाएगा माइनस का a sine phi by two into one by two, ठीक है। अब कुछ चीज़ें कैंसिल हो रही होंगी इधर पे, क्या हो जाएगा ये, इसको मैं माइनस का ए, देखो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ये, और ये ए इंटू ए स्क्वायर आ गया, और ये कितना हो गया cos phi by two into sine phi by two upon ये टू है, ये साइन फाई है, इसे मैं क्या लिख सकता हूँ two sine phi by two cos phi by two, ठीक है। देखो साइन साइन कैंसिल, कॉस से कॉस कैंसिल, तो यहाँ पर scattering cross section sigma phi is equal to कितना आ गया ए स्क्वायर बाई फोर आ गया। This is my sigma phi, ठीक है। अब क्या निकालना है, टोटल scattering क्रॉस सेक्शन, तो sigma will be equal to integration, इसकी वैल्यू कितनी है सिग्मा फाई की value a square by four into क्या आएगा डी ओमेगा, ओमेगा क्या है यहाँ पर सॉलिड एंगल, तो this is a square upon four integration d omega. और एक स्फीयर इसके सेंटर पर कितना सॉलिड एंगल बनाता है फोर पाई, इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर पाई आ जाएगी। तो sigma is equal to a square upon pi into four pi, इससे कैंसिल, तो total scattering cross section equal to pi a square. क्या निकल के आया पाई ए स्क्वायर। और जो पाई ए स्क्वायर होता है वो क्या होता है, एरिया होता है भाई, होता नहीं होता एरिया। तो from here we can conclude that dimension of scattering cross section and total scattering cross section is dimension of area. मैंने आपसे पूछा भी था, क्या आप बता सकते हो इसकी डायमेंशन कितनी होती है, तो इसकी डायमेंशन कितनी हो जाएगी L square. Dimension of total scattering cross section and scattering cross section will be equal to L square, ठीक है। और ये छोटा सा क्वेश्चन था लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ पर ऐसे भी हम कर सकते थे, लेकिन हमें कुछ यहाँ पर ये कंडीशन लेनी पड़ रही है, और ये कंडीशन आप कब लेंगे, जब P की वैल्यू क्या होगी बहुत छोटी होगी और ये M पॉइंट P पॉइंट के बहुत नज़दीक आ जाए। लेकिन इतना करने की जरूरत हमको, हमको नहीं पड़ी, क्योंकि हमारे पास एक अल्टरनेट यहाँ पर दिख गया। अगर मैं साइन लगाऊंगा तभी आसानी से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो this is all about today's question. अब नेक्स्ट लेक्चर में हम और क्वेश्चन क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे पूरे सेंट्रल फोर्स से रिलेटेड, और फिर ये सेंट्रल फोर्स वाला चैप्टर हमारा एंड हो जाएगा। और आई होप आपको लेक्चर सीरीज समझ में आ रही होगी, पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही है, समझ में आ रही है, तो उसको लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।